ओम नमस्षिवाई दर्शकों श्वागत है आपका हमारे चैनल पर दोस्तों मित्रों आज हम आप सब को रच्छा बंदन से जुड़ी कुछ खास बाते बताएंगे जिससे वीडियो के अंतक बने रहिए जिसमें राखी बाधने का मंत्र राखी बाते समय किस मंत्र का उचारण करे चंदन लगाने समय किस मंत्र का उचारण करे सिंदूर या रूरी तिरक लगाते समय किस मंत्र का उचारण करे लेकिन वीडियो के अंतक बने रहिए दोस्तों तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी रच्छाबंधन कब है किस दिन है राखी बाधना है बधवाना सुब होगा यह सवाल पर इस बार सभी लोग के मन में आ रहा है दर असल इस वर्ष रच्छाबंधन की तिथी को लेकर उल्जन की इस तिथी बनी हुई है क्योंकि रच्छाबंधन स्रावन पुर्णिमा के दिन मनाने की परंपरा है और इस बार स्रावन यानि स्रावन पुर्णिमा दो दिन है इसमें पहले दिन भध्रा भी लगा है जिसमें राखी का तेवार मनाना असुख माना जाता है ऐसे में जोतिसी मत और धार्मिक विश्यों के जानकारों की राय क्या कहती है किस दिन रच्छा बंधन मानना शूह रहेगा आईए जानते हैं हिंदु धर्मे में रच्छा बंधन के तेहवार को भाई बहन के अटूट प्रेम और रिष्टे का प्रतीक माना जाता है अब की बार रच्छा बंधन के दिन रवी नामक योग भी पढ़ रहा है जिसमें इस दिन का महत्त भी बढ़ गया है रवी योग को जोतिस सास्त्र में असुभ योगों के प्रभावों को नश्ट करने वाला बताय गया है इस योग में राखी बाधने से रिष्टा को बुरी नजर नहीं लगेगी और रिष्टा और भी गहरा और मजबूत बनेगा सावन मास की पुडिमा को श्रावुण पुडिमा और कजरी पूनम भी कहा जाता है बताया जाता है कि राखी को पहले रच्छा सुत्र कहा जाता था लेकिन मध्यकाल में इसे राखी कहा जाने लगा रच्छा सुत्र बाधने की परंपरा वजदिक काल से हो रही है राखी के तेहवारों में भद्रा का भी सेश ध्यान रखा जाता है क्योंकि भद्राकाल में राखी नहीं बादनी चाहिए दरसल धार्मिक द्रिश्टी से भद्र को असुव माना गया है जो किसी भी सुव काम में विग्न पैदा करती है आईए जानते हैं राखी बादने का सुव मुहुर्त और समय क्या है शावन मास की सुकल पच्च की पुर्विमा तिथी 11 अगस्त को सुवह 10 बज कर 38 मिनट पर सुरू हो रही है जो 12 अगस्त को सुवह 7 बज कर 6 मिनट तक रहेगी लेकिन सावन पुर्विमा सुरू होते हैं भद्रा भी लग जा रही है जो 11 अगस्त को रात 8 बज कर 35 मिनट तक रहेगी सास्त्रों का मत है कि भद्र काल में राखी का तेहवार नहीं मनाना चाहिए बहुत जरूरी होने पर भद्र पुंचकेश में राखी का तेहवार मना सकते हैं अईसे में अगले दिन यानि 12 जुलाई को भद्रा भी नहीं रहेगा और उदयाती थी का अनुषार पूरे दिन पुर्णिमाती थी का मान रहेगा इसलिए 12 जुलाई को राखी का तेहवार मना सभी के लिए शुब रहेगा बारा जुलाई को दो पर दो बजे तक आई श्मान योग रहेगा जिसमें भाई बहनों को दिरगाई का असिरबात देगी तो यह अधिक फल्दाई होगा दो बजे के बाद इस दिन सो भाग के योग लग जाएगा इस दिन सुबह से रभी योग भी उपहस्तिश रहेगा मुख करना चाहिए ऐसा करने से आपकी राखी को देवताओ का भी असिरबात प्राप्त होता है राखी बधवाते समय भाईयों को सिरफ रुमाल या कोई स्वच्छ वस्त्र होना चाहिए भाई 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 की दाही नहाच की कलाई पर राखी बांदे और फिर चंदन पर रोली का तिलक लगाएं तिलक लगाने के बाद अच्छत लगाएं और आसिरबात के रूप में भाई के उपर कुछ अच्छत के छीटे भी दें इसके बाद दीपक से यारती उतार कर बहन और भाई एक दूसरी को मिठाई खिला कर मुह मिठा करा है भाई वस्त्र आबुसन धनिया और कुछ उपहार दे कर बहन के सुखी जीवन की कामना करें